मैं आपको एक उधारन देना चाहता हूँ और भी गुदार रिष्टरे रहो यात्रा पे मैं चल रहा था सब चल रहे थे जब चलते हैं इस साइड देखते हैं लोगों को नमस्कार करते हैं इस साइड देखते हैं लोगों से बात करते हैं पीचे से अपनी आग से देखा छोटा सा बच्चा अंदर आने की कोशिश कर रहा था काफी भीड थी मैं सोच रहा था इस बिचारे को चोट ना लग जाए मगर मैंने कुछ किया नहीं बुलाया नहीं मैं देखना चाहता था कितना दम है लड़के में किया ये एक दो धक्के खाके भाग जाएगा या फिर ये कोशिश करेगा तो एक प्रकार से मैंने उसकी उसका टेस्ट लेने की कोशिश की अतनी तेस्ट जेड़ान की प्राहितन जेशन ने रूँ दो तीन बार उसने कोशिश की पिर पुलीस वाला ने उसको जोरों से धकेला वो नीचे गिर गया रूण्डू साल प्राहितन पांच मिनट बाद मैंने उसी चहरे को सामने देखा वो वापिस आ गया अदे मोहान नी मलनी मुंदू जू सैनू इस साइड फेल हुआ धक्का लगा चोटा सा बच्चा उसको मारा गिरा दिया सड़क पे गिरा चिल गया होगा दो मिंट के रिच गला गया दूसरी साइड से वापिसा अचिर्न पिलवाडू नू के से खितने बड़ी देबलता किना मल्ली वेरे साइड निंची मुंदू गरावडवन इन गवन इंचानू मैंने का थोड़ा और इसको टेस्ट करता हू वहां दक्का मुंकी चल रही थी चलता गया अकड़ा नू को लाट चरीग ना तो किस लाट चरीग ना अपिलवाड मुंदू पोतिने हो नडू फिर से पोलीस वाला नो उसका दक्का दिया फिर से वो किरा मली बटनू गायब हो गया देबदा किन दी मैंने का इस बार तो चार पाँच मिंट बाद इस साइड आया और फिर जादू से पतानी कैसे मेरे साइड पे आ गया अनुको खुंडा आ पिलवाड ना पक्केने आतरिश्य में आडू मेरे साथ एक लड़का काम करता है उसने मुझे कहा ये बहुत कोशिश कर रहा था उधर से इसने ट्राई की बात नी बनी इधर से ट्राई की बात नी बनी इधर से ट्राई की बात नी बनी फिर अंदर आ गया मरी यी पिल्लवाडू अन्नी दिक्विल निंची ननु कलवड़ान की प्राहितन जेसी चिवरिगा ना देगरिके रावड़ों इंतो संतोशकर ने पिरे मनजेस्त नारू फिर मेरे पास आता है मेरे साथ चलता है कुछ मांगा नहीं बस चल रहा था बड़ी मैं कहूँ डिग्नीटी के साथ फीट सीधी रख्के चल रहा मैंने सोचा ये अपने पिता के साथ आया होगा मैंने कहा पापा कहें नहीं पापा आना चाहते थे आ नहीं पाए घर में मां थन्री रादल सुक्रुटगा नी रालेक पोईंडू इंटी काड़ू नन जेपी आ पिलवाट नहीं जेपपेडू मैंने कहा क्यूं क्या हुआ क्यूं नी आप आये कहता है थोड़ा से बुखार है मैंने कहा तुम यहां केले आ गए केता हाँ मैं केला आया मैंने का चलो पापा सी फोन मिलाओ तो पापा वे फोन मिलाता है और फिर पापा का चहरा मैंने देखा पापा को डेंगू था और बेटे के दिल में डड़ था मैंने पूछा हस्पताल ने गए उसने जवाब नहीं दिया चुप हो गया मैंने पिता को नमस्ते की अपने लोगों से कहा चेक करवाएं हस्पताल भेजने की कोशिश करें अब आप देखो यह है तेलंगाना की आवास पहली बार दबा दिया कहीं और से निकलेगी उधर दब गई तो इधर से निकलेगी और इधर दब गई तो फिर इधर से निकलेगी तेलंगाना की आवास सुननी ही पड़ती है इसको दबाय नहीं जा सकता और ऐसे ही मैंने आपको एक उधारन दिया बच्चे का उधारन दिया मैं आपको किसान का उधारन दे सकता हूँ मैं आपको मजदूर का उधारन दे सकता हूँ आदिवासी माता का उधारन दे सकता हूँ दलित महिला का उधारन दे सकता हूँ सब एसे हैं कोई पीछे निहटता वर अंदर उड़ा तेलंगाना लो अदेवितन उंटरू यवरू यनक्किपोरू तो यह आप पुरे देश को सिखा सकते हो इदी मिरी कर्णिंची मोत्तों देशान की नेर पिच्चे शक्ति मी कुदन जे पर अपसे सीख सकता है मगर यहाँ पे मैं आपसे सवाल पूछना जाता हूँ मेरी कर्णिंची मिममलों का प्रिश्ण अड़ो तुना उस बच्चे का पिता हस्पताल क्यों नहीं जा सकता आप पिलवानी तन्री हॉस्पिटल यंदुको पोले का पों इँड़ू उसको कौन रोक रहा है यहर आप इंड़ू उसको कौन सी शक्ती रोक रही है ये शक्ति येन आप इंडि सारे के सारे हस्पताल टलंगाना में प्राइवेटाईज कर दी है तेलंगाना लो अनुनी हॉस्पिटल्स हु प्राइवेटी करने चे बड़ी नई वोही लड़का अगर सरकारी स्कूल में पढ़ना चाहे अगर एंजिनियरिंग करना चाहे डॉक्टर बनना चाहे उसे लाखों रुपए देने पढ़ेंगे मैं आपको अभी बता रहा हूं कि उसके घर में लाखों रुपए हैं नहीं कुछ भी हो जाए वो लाखों रुपए शिक्षा के लिए नहीं दे सकता है और अकर देगा तो कर्जा लेके देगा यह आलत है तेलंगाना की किसी भी युवाजे पूछो आपको कहेंगे कि शिक्षा के पूरे सिस्टम को तेलंगाना की सरकार ने खतम कर दिया है बेच दिया है और जो आपने सपना देखा था जो बच्चे ने सपना देखा था उस सपने को आपकी ही सरकार ने नश्ट कर दिया है खतम कर दिया है मीरू तेलंगानलों ये कले तेकनरों अट्वण्टी कललन दोमसं जेशिंदी इट्रस प्रभुत्तों जेपने माला जेश्थे नालू